बजट 2019, अंतरिम बजट क्या है? पूर्ण बजट और अंतरिम बजट के भीज अंतर क्या है? क्या सरकार के लिए चुनावी वर्ष में पूर्ण बजट की बजाए अंतरिम बजट पेश करना अनिवारे है? जनता की पैसे खर्ज करने के लिए समवैदानिक जनारेश क्या है? जी एस पेपर दो सरकारी बजट इस वीडियो में आप सभी उपरूप्त प्रशनों के लिए विस्तृत उत्तर पा सकते हैं उपरूप्त लिख से प्राप्त किया गया है जो हम प्रदान कर रहे हैं वेहपूर्ण वीडियो में से केवल 10% नमोना है हमारी वेबसाइट www.indy.isvideos.com पर जाएं और सभी वीडियो देखने के लिए पाठिक्रम में शामिल हैं ये किस संदर्ब में है? अंतरिम बजट जो पिछले वोट आउन अकाउंट से अधिक पूर्ण बजट की तरह था फरवरी के पहले दिन दो पूर्ववर्थी यूनियन बजट की तरह प्रसुद किया गया था 2016 से 17 के वित्तिय वर्ष के दौरान लिए गए एक निरणे के बाद बजट फरवरी के पहले दिन पेश किया जाता है लेकिन फरवरी के अंत में घोशित बजट के फैसलों पर सरकारी मशीनरी ने में धीरे धीरे जवाब दिया अंतरिम बजट क्या है? सभी व्यवहारी कर्थों में एक अंतरिम बजट एक पूर्ण बजट है लेकिन सरकार द्वारा अपने कारेकाल के अंतिम वर्ष के दौरान पर प्रसुत किया गया यानी चुनाव से ठीक पहले एक अंतरिम बजट खातों का एक पूरा सेट है जिसमें खर्च और रसीद दोनों शामिल हैं लेकिन इसमें बड़े नीतिकत प्रस्ताव नहीं हो सकते हैं पूर्ण बजट और अंतरिम बजट के भीज़ अंतर क्या है? पूर्ण बजट और अंतरिम बजट के बीज अंतर पूर्ण बजट दोनों व्यक और राजस्वा पक्ष से संबंधित है लेकिन अंतरिम बजट किवल सरकार के बजट के व्यक पक्ष से संबंधित है अंतरिम बजट आमतर पर दो महीने के लिए वैद होता है लेकिन एक पूर्ण बजट बारह महीने एक वित्तिय वर्ष के लिए माने होता है क्या सरकार के लिए चुनावी वर्ष में पूर्ण बजट की बजाय अंतरिम बजट पेश करना अनिवारे है सरकार के लिए एक चुनावी वर्ष में अंतरिम बजट पेश करना अनिवारिन नहीं है हाला कि कन्वेशन एक अंतरिम बजट पेश करने और खाता मार्क पर वोट के माध्यम से खर्च करने के लिए आवश्यक निधी प्राप करने के लिए सरकार पून बजट के लिए भी जा सकती है और वित्त प्राप करने के लिए बिलों को पारित करवा सकती है जनता की पैसिक खर्च करने के लिए समवैदाने की जनारेश क्या है? खर्च के लिए सरकार को विधान मंडल संसत की मंचूरी की जरूरत है हाँ सरकार अपनी इच्छानुसार खर्च नहीं कर सकती है भले ही सरकार विभिने करों और शुलकों के माध्यम से जनता से पैसाई कठा करती है लेकिन उसी के खर्च के लिए उसी विधान मंडल से अनुमोधन की आवशकता होती है केंद्र सरकार की माबले में विधान मंडल संसर के निचले सदन लोकसभा से मेल खाती है भारत के समविधान के अनुच्छे 266 में कहा गया है कि भारत की समेकित कोश से धन खिचने के लिए संसर दी ये अनुमोदर आवश्यक है